दोस्तों, यहाँ पे Snapdragon vs MediaTek की लड़ाई अक्सर चलती रहती है, लेकिन क्या आप लोगों को मालूम है कि इस बार जो लेटेस्ट Snapdragon 8 जेन 3 और डिमेंसिटी 9300 आया ना, ये दोनों 4nm की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। यार सिंपल सा आंसर है कि इस बार क्या हुआ है कि टीएसएमसी की 3nm chips का जो यील्ड होता है ना, वो यहाँ पे Apple ने ले लिया और 85% चिप्स जो रहते हैं वो Apple के पास चली गई है, जिस कारण से पुराने 4nm का ही यूज करके Snapdragon 8 जेन 3 और डिमेंसिटी 9300 को निकाला गया। लेकिन एक सरप्राइजिंग चीज लगी, इस बार ऑन पेपर डिमेंसिटी वाला प्रोसेसर काफी अच्छा लग रहा है, जिसकी स्पेसिफिकेशन भी काफी अच्छी है और अगर मोबाइल फोन्स पे आ जाए, देखो बात करें तो Snapdragon वाले Phone ऑलरेडी यहाँ पर आ रहे हैं। आईकू कंपनी आईकू 12 निकाल रही है, इंडिया का पहला Phone होगा जिसके अंदर Snapdragon 8 जेन 3 होगा। वहीं आने वाले समय में वीवो अपना एक्स वन हंड्रेड भी निकाल लेगी जिसमें डिमेंसिटी 9300 होगा। लेकिन एक बात बता सकता हूँ आप लोगों को, यहाँ पर बात इधर ये है कि यहाँ पे जो वीवो कंपनी है सिर्फ वही यहाँ पे डिमेंसिटी वाले फोन्स को निकाल लेती है। आमतौर पे ज़्यादातर जो कंपनीज है वो Snapdragon के ऊपर जाना पसंद करती है और मेरे हिसाब से चीज़ के अंदर थोड़ा चेंज आना चाहिए। अगर कंपनी लोगों को ऑप्शन दे और जो बेहतरीन प्रोसेसर होता है अगर वही देखने को मिले तो काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर मैं एक और बात ऐड करना चाहूँगा कि इस बार 4nm की टेक्नोलॉजी पे लोग प्रोसेसर बना रहे हैं, लेकिन इन कंपनीज का एक प्लान ये भी है कि सेकंड हाफ ऑफ 2024 में 3nm वाले शायद प्रोसेसर भी निकाले। 8 प्लस जेन 3 भी हो सकता है, डिमेंसिटी 9300 प्लस हो सकता है, यार काफ़ी चीज़ें हो सकती है। लेकिन फिर भी 3nm वाली चीज़ें लोगों ने प्रॉमिस करी थी कि वो 2024 में लाएंगे, तो देखते हैं यहाँ पर क्या रहती है पीछे की कहानी। और इसी के साथ ही यहाँ पे आपसे मैं बात करना चाहूंगा Apple के बारे में। देखो इंडिया में जो Apple है वो लिटरली काफी अच्छा कर रही है, मतलब फेस्टिव सीजन में 15 लाख आईफोन्स को बेचती है, बिग बिलियन डेज में बहुत बेचा और उसके अलावा भी बेच रही है। और सुनने में आया कि Apple इंडिया ने लगभग 50,000 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट किया, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और टिम कुक ने भी बात हाईलाइट करी कि इंडिया से उन्हें ऑल टाइम हाई रेवेन्यू यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ तक कि ये भी हाईलाइट किया कि इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ पोटेंशियल है कि यहाँ पे अभी हम और भी ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं। और काफ़ी सारे लोग जो एस्पिरेशन रखते हैं, जो कि एस्पिरेशनल बायर है कि हम भी एक महंगा प्रोडक्ट, प्रीमियम प्रोडक्ट यूज़ करें, उन लोगों के लिए यहाँ पर Apple अभी भी यहाँ पे जिंदा रहेगा। और देख के लगता है कि Apple के iPhone की सेल्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त हो रही है। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पे यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता सकता हूँ कि इंडिया में अब आईफोन्स तो बनना शुरू हो भी चुके हैं, लेकिन अब ये और भी ज़्यादा इसे इंक्रीज होने वाला है। और जो Apple है ना वो चाइना से हटा के फोकस इंडिया पे कर रही है, क्योंकि सिंपल सी बात है, चाइना के अंदर यहाँ पे क्या होता है कि चाइनीज गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफिस में iPhone को बैन कर रखा है और यहाँ पे हुआवे जैसी कंपनी ने इसका काफ़ी फायदा उठा और हुआवे जैसी कंपनी चाइना में ग्रोथ कर रही है और Apple को थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो Apple भी सोच रही है कि अब चाइना से हटा के अगर फोकस, मैन्युफैक्चरिंग, सेल्स सारी चीज़ अगर हम इंडिया पे कर दे तो एक काफ़ी सही चीज़ हो सकती है। आने वाले समय में तो टाटा कंपनी ने भी विस्ट्रॉन की फैसिलिटी जब एक्वायर कर ली तो यहाँ पर भी iPhone बनाने का सोच रहे हैं, और जब यहाँ पे iPhone बनेगा तो सिर्फ इंडिया भी नहीं बिकेगा, इंडिया के बाहर भी बिकेगा।
है ना काफी सही चीज यहाँ पे ये। और इसी के साथ ही बात करें तो इस हफ्ते ये भी कंफर्म हो गया कि GTA 6 फाइनली आने वाला है। हालांकि बात बता सकता हूँ GTA 6 के रूमर्स हम कई सालों से सुन रहे हैं और पिछले 10 साल पहले यहाँ पे पहला GTA 5 रिलीज हुआ था जो कि रिलीज हुआ था प्ले स्टेशन 3 पे। अब आपको पता है कि PS5 में भी एक नया मॉडल आ चुका है PS5 Slim, लेकिन अब पता चलता है कि GTA 6 आएगा और GTA 6 आपको जो ट्रेलर होता है ना उसका, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दिसंबर के महीने में। वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगी देखने वाली कि इस बार रॉक स्टार गेम्स यहाँ पे क्या करती है, क्या नई चीज़ें लेकर आती है, क्योंकि 10 साल के बाद अगर GTA गेम आ रहा है ना, एक बहुत बड़ी चीज़ है यार। पर्सनली मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ, देखते हैं गेम यहाँ पे किस टाइप का रहता है। इसी के साथ ही बात करें तो यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन रिलेटेड कुछ न्यूज़ है मेरे पास। जैसे कि बात करें तो अभी हम लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं ना Spam Messages वगैरह से, जो कि स्पैम के अंदर एसएमएस आते हैं। तो अब नया रूल निकल के आया कि जो भी कंपनी को अगर आपको Spam एसएमएस भेजना होगा ना, उसे आपसे कंसेंट लेना पड़ेगा। यानी कि अगर आप एग्री करोगे तभी कंपनीज आपको भेजेंगी, वरना फालतू के जो Spam एसएमएस होते हैं वो देखने को नहीं मिलेंगे। और उम्मीद करता हूं कि इस टाइप की चीज़ व्हाट्सएप के साथ भी हो, क्योंकि व्हाट्सएप पे भी, भी हो रहा है कि Spam व्हाट्सएप मैसेजेस अब देखने को मिलेंगे। और अब तो ये भी सुनने में आया कि व्हाट्सएप के अंदर एड्स भी आएंगे। यार व्हाट्सएप ऐप पहले क्या हुआ करती थी और अब क्या हो रहा है, आप खुद ही बताइए नीचे कमेंट में। इसी के साथ ही बात करें जो जियो कंपनी, वो यहाँ पे पार्टनरशिप कर रही है लावा, आईटेल और नोकिया के साथ। बेसिकली जो तीनों कंपनीज है ना, यहाँ पे फीचर फोन्स भी बनाती है और इंडिया में अभी भी लोग feature phone परचेज करते हैं, लेकिन मोस्टली feature phones 4G enabled नहीं होते। इसलिए जियो का जो भारत Phone प्लेटफॉर्म था, जिसका यूज करके सस्ते में एक 4G enabled phone बनाया जा सकता है लगभग हजार रुपए में, तो वो कंसेप्ट इनको प्रोवाइड करेंगे और ये मार्केट में और भी ज्यादा 4G enabled phones निकाले लावा कंपनी, नोकिया कंपनी। हालांकि अभी भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अफोर्डेबल 5G phone का जमाना कब आएगा, वो अभी एक और देखने वाली बात है। इसी के साथ ही बात करें तो इंडिया में टेलीकम्युनिकेशन के ऊपर काफी अच्छा काम हो रहा है। अब यहाँ पे इंडिया से बनी हुई इक्विपमेंट्स आपको बाहर कुछ अफ्रीकन कंट्रीज में भी देखने को मिलेंगे, जो काफी अच्छी चीज है, जहाँ पे वहाँ के टेलीकॉम के जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वहाँ पे मदद करेंगे। और ये देख के काफ़ी एक अच्छी चीज़ लगती है, जहां पे इंडिया जो है वो धीरे धीरे टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर भी राइज कर रहा है। यहाँ तक कि यहाँ पे मैंने जियो का मिलीमीटर वेव का भी एक मॉड्यूल देखा था, जिसे उन्होंने इंडिया के अंदर ही डेवलप किया था और वो 5G MM wave को सपोर्ट करता है। तो हाँ, यहाँ पर भी रिसर्च हो रही है, डेवलपमेंट हो रहा है, चीज़ें यहाँ पर बन रही है और धीरे धीरे टेलीकॉम इंडस्ट्री भी यहाँ पर राइज कर रही है। और टेलीकॉम से बात करें तो सुनने में आई कि जो Starlink कंपनी है ना एलॉन मस्क की, वो भी इंडिया में शायद लाइसेंस अप्लाई करने वाली सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट का। और देखने वाली बात है क्या एलॉन मस्क का Starlink India में कब आता है। वैसे एक बात बताऊं, Starlink सैटेलाइट बेस्ड रहेगा और उसकी प्राइसिंग हाई रहेगी और इंडिया में जो फाइबर ब्रॉडबैंड है ना वो अभी भी काफी अफोर्डेबल रेट में ऑलरेडी अवेलेबल है, तो वो एक देखने वाली बात है यहाँ पे। तो देखा जाए तो ये कुछ यहाँ पे इस हफ्ते की न्यूज थी। आप लोगों इनमें से कौन सी न्यूज पसंद है नीचे कमेंट बताइए। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन में। Good bye.